बिग बॉस 12 में एंट्री के साथ इस कंटेस्टेंट के लिए खुले किस्मत के दरवाजे, सलमान खान देंगे बड़ा ऑफर। रविवार से बिग बॉस सीजन 12 की शुरुआत हो चुकी है। सलमान खान इस शो को होस्ट करने जा रहे हैं। भजन सिंगर अनूप जलोटा और जसलीन का रिलेशनशिप ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। लेकिन बिग बॉस 12 के घर में कोई है जिसने सलमान खान का दिल जीत लिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं गैंग्स ऑफ वासेपुर और मुक्केबाज जैसी फिल्म में गाने गा चुके सिंगर दीपक ठाकुर की। दीपक ठाकुर ने अपनी आवाज से न सिर्फ घर के सदस्य को अपना दीवाना बनाया है, बल्कि सलमान खान को भी इम्प्रेस कर दिया है। खबर के मुताबिक सलमान खान का फिल्म दीपक ठाकुर पर आ गया है। इस कारण सलमान अपनी फिल्म में गाना गाने का मौका दे सकते हैं। एपिसोड होने के बाद सलमान खान ने खुद शो मेकर्स से दीपक ठाकुर के बारे में जानकारी ली। सलमान को दीपक को आवाज, उनकी मासूमियत और उनकी बातें दिल को छू ले गई हैं। इसके बाद कहा जा रहा है कि सलमान अपनी अगली फिल्म में दीपक को गाने का मौका दे सकते हैं। वैसे आपको तो पता ही होगा कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में सलमान खान की छवि इंडस्ट्री में गॉडफादर की है। सलमान का दिल अगर किसी पर आ जाता है तो वो उनकी किस्मत बदल देते हैं। उन्होंने अब कई कलाकारों को काम देते हुए उनकी नैया पार लगा दी है। साथ ही जिन कलाकारों को इंडस्ट्री में काम नहीं मिल रहा था, उनका करियर संभाला है। सलमान खान बहुत जल्द फिल्म लवरात्रि से अपनी बहन अर्पिता के पति आयुष शर्मा और एक्ट्रेस वरीना हुसैन को लॉन्च कर रहे हैं। यह फिल्म बहुत जल्द रिलीज होने वाली है। सलमान पिछले कुछ दिनों से लगातार आयुष शर्मा को सपोर्ट करते दिखाई दे रहे हैं। इन दोनों के अलावा जहीर इकबाल और प्रनूतन बहल को भी मौका दे रहे हैं। दीपक ठाकुर की बात करें तो बिग बॉस के घर में उनकी एंट्री हो गई है। धीरे धीरे वो अपनी गायकी से लोगों के दिलों में जगह बनाते जा रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि बिग बॉस के प्लेटफॉर्म के आधार से दीपक ठाकुर अपना करियर और अच्छी तरह संवार लेंगे। बात दें, सीजन 12 जोड़ियों पर आधारित हैं और शो में अपनी अपनी जोड़ी के साथ सेलेब्स बिग बॉस के आलीशान घर दाखिल हो गए हैं। इस घर में 100 से ज्यादा दिनों तक सभी कैद रहेंगे।